एरोमेटिक अल्डिहाइड्स का मेथड ऑफ प्रिपरेशन हम लोगों का चल रहा है। टोटल तीन टॉपिक्स कवर कर चुके हैं, कल वाला, आज के दो वाले और तीसरा टॉप चौथा टॉपिक जो हम लोग एरोमेटिक अल्डिहाइड में अभी कवर करेंगे वो रहेगा आप लोगों का Gattermann Koch Aldehyde Synthesis. नहीं, गैटरमैन का जो कॉच अल्डिहाइड सिंथेसिस है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम लोग एक्चुअल में जो पढ़ने जा रहे हैं वो है आप लोगों का सिर्फ और सिर्फ Gattermann Aldehyde रिएक्शन, या फिर आप इसको ये भी कह सकते हो कि Gattermann Aldehyde Synthesis. ठीक है, इसमें कॉच वर्ड नहीं है और कॉच वर्ड नहीं होने की वजह से इसमें आप लोगों का कैसे डिफरेंस है, काफ़ी डिफरेंस है। तो अभी अगेन वही प्रवचन जो मैं हमेशा रिपीट करती हूँ कि किसी भी रिएक्शन में सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उस रिएक्शन के लिए आप सबस्ट्रेट क्या ले रहे हो। ठीक है, तो ऑब्वियस है कि अगर आप एक एरोमेटिक अल्डिहाइड बनाना चाह रहे हो तो आप लोगों के पास एरोमेटिक रिंग यानी कि आप लोगों के पास क्या होनी चाहिए करके बेंजीन होनी चाहिए। बट ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा बेंजीन को साथ में लेकर चलो। आप बेंजीन या फिर आप क्या कर सकते हो उसके कोई डेरिवेटिव्स वगैरह कर रहे, जैसा हम लोगों ने अभी आप लोगों का कौन सी वाली रिएक्शन अभी जस्ट किए हैं Gattermann Koch Aldehyde Synthesis में, तो उसमें भी एक मैंने एग्जांपल डेरिवेटिव का लिया है। तो कोई भी आप बेंजीन या फिर उसके डेरिवेटिव्स को यहाँ ले सकते हो। अच्छा, अब the most important चीज़ कि इस रिएक्शन में आखिर क्या चेंज है, तो देखो यहाँ पे चेंज एक्चुअल में है रिएजेंट का। जो आप लोगों का Gattermann Koch Aldehyde Synthesis है वो Gattermann Koch Aldehyde Synthesis में रिएजेंट पे के नाम पर आपके पास होता था कार्बन मोनोऑक्साइड और आपके पास होता था एच सी एल। ठीक है, तो देखो एच सी एल तो यहाँ पे भी रहेगा नो डाउट, लेकिन यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड की जगह H C triple bond N यानी कि आपके पास रहेगा एच सी एन और साथ में साथ क्या रहने वाला है आप लोगों के पास एच सी एल, इन दोनों का मिक्सचर। अच्छा, तीसरी चीज़ इस क्वेश्चन में आप लोगों के पास कैटलिस्ट क्या है, तो जो कैटलिस्ट हम लोगों ने प्रीवियसली लिया था वही सेम कैटलिस्ट हम यहाँ पे लेंगे करके वो आप लोगों का रहेगा A L C L three. ठीक है, तो यहाँ पे एक लुईस एसिड यानी कि anhydrous A L C L three हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, यूज़ किया है। अब देखिए इस रिएक्शन में होगा कैसे। पहले तो एक छोटा सा जीके फैक्ट, मतलब पहले एक ओवरऑल रिएक्शन देख लेते हैं फिर जीके फैक्ट पे बात करते हैं। ओवरऑल रिएक्शन ऐसी रहेगी कि आपके पास इमेजिन करते हैं एक बेंजीन रिंग है, इस बेंजीन रिंग में तुमने एच सी एन डाला और तुमने एच सी एल डाला, प्लस यहाँ पे आपने लुईस एसिड यानी कि A L C L three डाला। कोई स्पेसिफिक टेम्परेचर की कंडीशंस की नीड नहीं है। हाँ, बस इतना है कि यहाँ पे एक आपका इंटरमीडिएट बनेगा। इंटरमीडिएट आप लोगों का बना और मैं फाइनल प्रोडक्ट के बारे में बात करती हूँ। सीधा यहाँ पे आप लोगों के पास जो चीज़ बन के रेडी हो गई वो है आपका बेंजल्डिहाइड, बराबर। ये बन गया आपका बेंजल्डिहाइड। तुम इसके बदले में ज़रूरी नहीं कि बेंजीन लो, यहाँ पे एनिसोल ले सकते हो, जैसे हमने गैटरमैन कॉच में लिया है, बट इस बार एनिसोल की जगह कुछ और ले लेते हैं। लेट से आपने टॉलिन लिया है और टॉलिन में आपने यही सारी चीज़ें डाली, एच सी एन, फिर डाला है आपने एच सी एल और फिर डाला है A L C L three. तो ऐसे में अब यहाँ पर जो प्रोडक्ट आपके पास बनेगा बस क्या होगा, ये बेंजीन रिंग और उसका में जो सी एच थ्री है वो वैसे का वैसी, और उस सी एच थ्री के रिस्पेक्ट में जो पैरा पोजीशन है वहाँ पे जाके क्या लग जाएगा, सी एच ओ लग जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब एक जी के फैक्ट जो तुम लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए कि आपका जो एच सी एन है, ठीक है, आपका जो एच सी एन है, अगर मैं इस एच सी एन को कंपेयर करूँ किसके साथ, आप लोगों के एच सी एल के साथ, तो बिटवीन आप लोगों का एच सी एन और बिटवीन आप लोगों का क्या कहते हैं एच सी एल, कौन सा वाला एसिड स्ट्रॉन्ग है, अगर इस पर अपन डिस्कशन करें तो आपका जो एच सी एल होता है, ठीक है, वो एच सी एल आप लोगों का एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। जैसे एच सी एन और अगर लेट से एच सी एल है तो ये जो एच सी एल है ये आप लोगों का कंपैरेटिवली एच सी एन के ये आप लोगों का एक स्ट्रॉन्गर एसिड है। तो अगर एक एसिड स्ट्रॉन्गर होता है तो ये किस बात को इम्प्लाइज करता है, ये इस बात को इम्प्लाइज करता है कि बहुत ही ईजीली वो अपना क्या कर देगा, H plus remove कर देगा। तो ऐसे केस में आखिर है तो दोनों ही एसिड, बट कौन अपना H plus ज़्यादा आसानी से रिमूव कर सकता है, वो है एच सी एल। यानी कि बिटवीन these two acids आप लोगों के पास एच सी एन और एच सी एल के वर्सेस में अगर मैं मैकेनिज्म में जाऊं और कोई मुझे मैकेनिज्म में जाने के बाद ये पूछे कि किसने H plus को यहाँ पे अवेलेबल करवाया है, यहाँ पे H plus का सोर्स क्या है, तो H plus का सोर्स यहाँ पे क्या होता है आप लोगों का एच सी एल। तो पहले तो हम लोग एच सी एन का स्ट्रक्चर बना लेते हैं। सो this is H, यहाँ पे C, फिर ट्रिपल बॉन्ड N, यहाँ पे नाइट्रोजन पे लोन पेयर, प्लस बाजू में एच सी एल है, जिस एच सी एल के अंदर से H plus निकलेगा। अगर H plus निकलेगा तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स किस पे मूव होंगे, एच सी एल पे मूव होंगे। अच्छा, अब याद रखना एच सी एन के ये रिएक्शन आपकी रिवर्सिबल है करके। अब देखो जब ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपके सी एल पे शिफ्ट हो गए तो H पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और जब H पे पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये नाइट्रोजन क्या करेगा करके अपने ये जो लोन पेयर्स की मदद से कोशिश करेगा इस H के साथ बॉन्ड बना ले। यानी कि सिचुएशन तुम्हारे पास कुछ इस प्रकार की रहेगी कि H, फिर इधर कार्बन, ट्रिपल बॉन्ड, उसके बाद नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के साथ H, क्योंकि नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर यूज़ किया है बॉन्ड बनाने के लिए, इसलिए उसके ऊपर आ गया इस तरीके का पॉजिटिव चार्ज, बराबर। अब हमें पता है कि नाइट्रोजन आप लोगों का एक वन ऑफ द इलेक्ट्रोनेगेटिव आप लोगों का क्या कहते हैं एलिमेंट है, और उसके ऊपर आप लोगों ने क्या करके पॉजिटिव चार्ज लेके रखा है, तो इसका एक सेकंड रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे जैसा कि हमने कॉच वाले में किया था। ये आपके पाई इलेक्ट्रॉन्स, या क्या कर दोगे, एक मिनट, हाँ, ये क्या बना दिया मैंने, हम्म, देखो ये आपके जो one of the pi electrons है किस पे शिफ्ट हो जाएंगे, आपके नाइट्रोजन पे। तो ये उसका अदर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। अगर ऐसा हुआ तो H और C, उसके बाद डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, उसके ऊपर लोन पेयर, अब पॉजिटिव चार्ज आ गया कार्बन पे। अब अगेन वही कॉच वाली सेम मैं बातचीत तुमसे रिपीट कर रही हूँ कि अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वन और अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर टू, इसमें कोई मुझे पूछेगा कि कौन सा वाला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप लोगों का ज़्यादा स्टेबल है, तो ऑब्वियसली स्टेबिलिटी के मामले में आप लोगों का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नंबर टू ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उसमें पॉजिटिव चार्ज किसके ऊपर है, एक ऐसी स्पीशीज के ऊपर है जो आप लोगों की कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अच्छा, अब इस क्वेश्चन में एक Cl भी तो जनरेट हुआ था, बराबर, इस सिस्टम में एक Cl भी जनरेट हुआ था, तो इस सिस्टम में जो Cl negative है वो Cl negative देखता है करके कि अरे वाह, कार्बन पे करके पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ है, तो चलो करके इस कार्बन के साथ अपन अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करके बॉन्ड बना लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका H, उसके बाद कार्बन, यहाँ पे नीचे में आ गया Cl, उसका पॉजिटिव चार्ज गया क्योंकि डबल चार बॉन्ड बन चुके हैं और ये आप लोगों की सिचुएशन जैसी की थी। अब यहाँ से सबसे पहली स्टेप जैसी हम लोगों की होगी वो ये होगा कि आप लोगों को इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करना है, क्योंकि एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। तो अब इलेक्ट्रोफाइल मैं कैसे जनरेट करूँ, ये जो आप लोगों का H है, इधर C है, यहाँ पे डबल बॉन्ड N है, फिर यहाँ H है और ये Cl है। तो इसमें जो हम लोग anhydrous A L C L three use करते हैं, ये anhydrous A L C L three के बारे में तुम्हें पता है कि इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन है, यानी कि इसका इलेक्ट्रॉन सेक्सटेट है, यानी कि इस बेचारे का ऑक्टेट आप लोगों का क्या है, इनकम्प्लीट है। अगर इसके पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट है तो इसकी टेंडेंसी होगी क्या करने की, अपना ऑक्टेट को कंप्लीट करने की। तो ऐसा करने के लिए ये A L C L three क्या करता है, ये जो सी एल होता है, ये सी एल के जो ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स अगेन यहाँ पे सी एल पे शिफ्ट होते हैं और सी एल अपने दोनों इलेक्ट्रॉन्स लेकर पहुंचता है एल्यूमिनियम के पास। तो जब ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेके एल्यूमिनियम के पास जाएगा तो A L C L three तो पहले से था, अब वो बन जाएगा A L C L four negative. और जो आपके पास दूसरी स्पीशीज बनेगी वो रहेगी एच, यहाँ कार्बन पॉजिटिव चार्ज, इधर डबल बॉन्ड और ये एन और ये एच। यानी कि तुम ये देखो कि जहाँ से हम शुरू किए थे हम वहीं पे वापस से पहुँच गए, सी एल जोड़ के भी हमें कुछ नहीं मिला। इसीलिए मैंने कॉच में वाली चीज़ कैसा स्किप कर दी थी, बट मैंने सोचा कि इसमें करवा लेते हैं। इलेक्ट्रोफाइल के होने के बाद, जनरेट होने के बाद सेकेंड स्टेप क्या होती है, formation of sigma complex. Formation of sigma complex का मतलब आपका इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है। तो अभी इलेक्ट्रोफाइल का अटैक तुम किसी भी बेंजीन रिंग या फिर किसी भी बेंजीन रिंग के डेरिवेटिव्स पे करवा सकते हो। तो लेट से ये आप लोगों का एक मैंने क्या ले लिया करके इलेक्ट्रोफाइल, ये आपका इलेक्ट्रोफाइल है। ये इलेक्ट्रोफाइल को क्योंकि छः पोजीशंस अभी इक्विवेलेंट है, कहीं पे भी अटैक करा लो। लेट से मैंने यहाँ अटैक करा लिया, तो ये जो दोनों पाई इलेक्ट्रॉन्स है, अगर अटैक कराना है यानी कि बॉन्ड बनाना है, तो दोनों पाई इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन पे शिफ्ट हुए होंगे, तभी तो उसके पास इलेक्ट्रॉन्स हैं और तभी तो वो बॉन्ड बना रहा है। तो ऐसे केस में ये वाला पाई इलेक्ट्रॉन और ये वाला पाई इलेक्ट्रॉन तो आपका है जिंदा, बट ये यहाँ से ये कार्बन जुड़ गया, कार्बन के पास हाइड्रोजन है, इधर डबल बॉन्ड एन एच है, कार्बन का पॉजिटिव चार्ज चला गया, बट बेचारे इस कार्बन के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब जैसे कि तुम्हें पता है कि ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ये अभी क्या करेगा, अंडरगो रेजोनेंस। इसके इसमें क्या होगी, अंडरगो रेजोनेंस। और जब रेजोनेंस हो जाएगी, ठीक है, जब रेजोनेंस आप लोगों की ख़त्म हो जाएगी, तो ऐसे केस में फिर क्या होगा आप लोगों का कि अब उसके बाद जो इसकी थर्ड स्टेप रहती है, वो थर्ड स्टेप क्या रहती है, आपका ये रिमूव करेगा, किसको रिमूव करेगा, H plus को। क्यों रिमूव करेगा, क्योंकि देखो जब उसने इलेक्ट्रोफाइल को रखा या अपने अंदर एंट्री दी, तो इलेक्ट्रोफाइल को एंट्री देने से होता कैसा है कि बेचारे का ना क्या क्रिएट हो जाता है, एरोमेटिक स्ट्रक्चर एक एंटी एरोमेटिक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो गया। अब उसको एंटी एरोमेटिक स्ट्रक्चर तो चाहिए नहीं, तो वो अपनी स्टेबिलिटी को वापस से रिगेन करने के लिए ये जो H होगा, हर कार्बन के पास एक H होता है, तो इस वाले H को वो हटा देता है, ये वाले H को बोलता है कि तुम निकलो, ये H बाहर निकल जाएगा। अब ये जो H जब बाहर निकलेगा तो ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स किसको देकर जाएगा, इस कार्बन पे, और ये कार्बन बॉन्ड बना लेगा इधर। तो यानी कि ये काम ऑलरेडी हमने किया है, इसीलिए मैं इसको अभी जल्दी जल्दी करवा रही हूँ करके, ताकि कुछ तो बेनिफिट रहे पहले डिटेल में पढ़ाने का। तो ये देखो, ये आप लोगों की रिंग आ गई, रिंग में एरोमेटिसिटी वापस से गेन हो गई। अब यहाँ पे कार्बन है, कार्बन के पास यहाँ आपका हाइड्रोजन है, इधर डबल बॉन्ड एन एच है। तो ये जो तुम्हें पर्टिकुलर स्ट्रक्चर मिला, ठीक है, ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर मिला, this is imine. मतलब आपको कभी भी इस क्वेश्चन में डायरेक्ट अल्डिहाइड नहीं मिलता है, ठीक है। ये जो Gattermann का Aldehyde Synthesis है, Gattermann के कॉच में कैसा डायरेक्ट आपको अल्डिहाइड मिल जाता था, यहाँ पे डायरेक्ट अल्डिहाइड नहीं मिलता है। यहाँ पे आपका क्या होता है कि आईमीन बनता है। अब ये आईमीन बनने के बाद अब क्या, अब वैसे तो इलेक्ट्रोफिलिक का सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन खत्म हो गई है, लेकिन अब क्या, तो देखो आईमीन का अब हम लोग क्या करवाते हैं, एसिड हाइड्रोलिसिस। इसका क्या करवाते हैं, एसिड हाइड्रोलिसिस। तो जब तुम इसका एसिड हाइड्रोलिसिस कराओगे तो याद रखो आईमीन कि एसिड हाइड्रोलिसिस करवाने की एक ट्रिक है, ठीक है, मैकेनिज्म नहीं है इसकी हमारे सिलेबस में, इसकी एक ट्रिक है, ट्रिक हमको याद करनी है। ट्रिक ये है कि आपका जो वाटर होता है, कई जगह ट्रिक के अकॉर्डिंग हम एच देते हैं, किसी को ओ OH देते हैं, लेकिन I mean कि जब जब आप लोगों को याद रखना हाइड्रोलिसिस करानी होगी तो यही ट्रिक तुम लोग यूज़ करोगे कि यहाँ से ये बॉन्ड आपने तोड़ा, इस तरफ ओ दिया, इस तरफ एच टू दिया, ताकि वो जो एन एच थ्री के फॉर्म में बाहर जाए। ये कोई मैकेनिज्म नहीं है, सूचना सुनो मेरी अच्छे से, ये कोई मैकेनिज्म नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा कि आप लोगों का वो एन एच थ्री के फॉर्म में बाहर जाएगा, ये सिर्फ बताने के लिए है। लेकिन अगर तुमने यहाँ से बॉन्ड ब्रेक किया और इधर ओ दिया, तो ये तो कंफर्म है कि यहाँ पे आप लोगों के पास क्या बन गया करके, ये एक बेंजल्डिहाइड बन गया, बाहर पे निकल गया एन एच थ्री, बाहर कौन निकल गया आप लोगों का एन एच थ्री। अब लेकिन वो एन एच थ्री नहीं रहता है वहाँ पर इस रिएक्शन में, क्योंकि हमने एच सी एल का यूज़ किया है तो वो एन एच थ्री और वो एच सी एल कंबाइन होकर यहाँ पे बना लेते हैं एन एच फोर सी एल, यानी कि गैटरमैन का जो ये Aldehyde Synthesis है, इस गैटरमैन के Aldehyde Synthesis में अगर कोई तुमसे पूछेगा कि इस क्वेश्चन का बाय प्रोडक्ट कौन सा है, तो इस क्वेश्चन में जो बाय प्रोडक्ट आप लोगों को ऑब्टेन होकर मिलता है वो रहता है एन एच फोर सी एल। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे जब हम पूरी रिएक्शन कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है, जब हम लोग बेंजीन से वो पूरा का पूरा इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन वाला जो पाथ है, जब हम लोग उसको कंप्लीट कर लेते हैं तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन का पाथ कंप्लीट करने के बाद हमें क्या मिलता है, आईमीन मिलता है। और फिर उस आईमीन का जब आप हाइड्रोलिसिस करते हो, एसिड हाइड्रोलिसिस, तो जाके आपको क्या मिलता है, एरोमेटिक अल्डिहाइड वहाँ पे आपको ऑब्टेन होता है। So this was about the Gattermann aldehyde synthesis. लेकिन अगर ये गैटरमैन का कॉच Aldehyde Synthesis होता तो बेंजीन में आप जैसे ही इलेक्ट्रोफिलिक का सब्सटीट्यूशन रिएक्शन करते तो तुरंत इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन करते वक्त आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तुरंत वहाँ पे क्या मिल जाता है, एरोमेटिक अल्डिहाइड। तो ये डिफरेंस है दोनों में, और ऑब्वियस है कि रिएजेंट में भी आप लोगों का क्या होगा, डिफरेंस तो होगा ही करके करके बराबर। तो यहाँ पे हम लोगों का अब ये टॉपिक एरोमेटिक अल्डिहाइड के प्रिपरेशंस का ख़त्म होता है। कल हम लोग ओजोन से सीखेंगे कि अगर आपके पास एक अल्कीन है और अगर आपके पास एक अल्काइन है तो किस तरीके से अल्कीन और अल्काइन की ओजोनलिसिस करके आप एलिफेटिक क्या कर सकते हो, अल्डिहाइड प्रिपेयर कर सकते हो। तो इस तरीके से फिर सारे के सारे अल्डिहाइड्स की मेथड ऑफ प्रिपरेशन खत्म होगी। एंड कल हम लोग इलस्ट्रेशंस करेंगे, इलस्ट्रेशन को ढंग से देखोगे कहाँ पे क्या गड़बड़ है उसको थोड़ा नोट डाउन करके मुझसे डाउट के फॉर्म में उसको पूछोगे, ठीक है। तो फिर इस चीज़ को अभी आज के लिए ओवर करते हैं हम लोग।